अब हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से संबंधित एक और पद इलेक्ट्रोड के बारे में जान लेते हैं। इलेक्ट्रोड जो सतह प्रदान करता है जिसमें ऑक्सीकरण एवं अपचयन दोनों क्रियाएं हो सकती हैं। इन इलेक्ट्रोडों को हम दो प्रकार से बांट सकते हैं, सक्रिय इलेक्ट्रोड एवं अक्रिय इलेक्ट्रोड। जो सक्रिय इलेक्ट्रोड होते हैं वे सतह तो प्रदान करते हैं ऑक्सीकरण एवं अपचयन के लिए, साथ ही साथ वे स्वयं भी अभिक्रिया में भाग लेते हैं, जैसे कॉपर और जिंक के इलेक्ट्रोड। इसी तरह से अक्रिय इलेक्ट्रोड जो केवल सतह प्रदान करते हैं ऑक्सीकरण एवं अपचयन के लिए, लेकिन स्वयं अभिक्रिया में भाग नहीं लेते हैं, जैसे प्लेटिनम का इलेक्ट्रोड और गोल्ड का इलेक्ट्रोड। तो ये दोनों जो है ये अक्रिय इलेक्ट्रोड कहलाते हैं, क्योंकि ये ऑक्सीकरण एवं अपचयन के लिए सतह प्रदान करेंगे लेकिन स्वयं अभिक्रिया में भाग नहीं लेते हैं। अब हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से संबंधित कुछ प्रयोगों के बारे में जान लेते हैं, जिससे यह स्पष्ट होगा कि किस प्रकार से विद्युत रासायनिक सेल क्रिया करती है, अर्थात उसमें रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा बनती है, ये हम जान लेंगे। तो सबसे पहले हम प्रयोग एक देखते हैं, जो कि यहाँ पर हम एक बीकर लेते हैं जिसमें कि कॉपर सल्फेट है। कॉपर सल्फेट का जो रंग है वो नीले रंग का है। यह जो नीला रंग है वो कॉपर आयन के कारण है और इस कॉपर सल्फेट के विलयन में जिंक की रॉड है। जैसे जैसे क्रिया होती है तो यहाँ पर जिंक जिंक टू प्लस में परिवर्तित होता है और दो इलेक्ट्रॉन निकलता है। कॉपर सल्फेट में कॉपर टू प्लस एवं सल्फेट टू माइनस है, तो कॉपर टू प्लस जिंक द्वारा दिए गए दो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करता है और कॉपर टू प्लस परिवर्तित होता है कॉपर में। धीरे-धीरे हम देखते हैं कि ये जो कॉपर सल्फेट का नीला रंग है वो फेड होने लगता है, क्योंकि यहाँ पर जिंक कॉपर से ज़्यादा क्रियाशील है, तो जिंक यहाँ पर कॉपर सल्फेट से कॉपर को विस्थापित कर देती है और यहाँ पर बनता है जिंक सल्फेट। इसलिए जो कॉपर सल्फेट है जिसके कारण विलयन का रंग नीला था वो अब सफ़ेद हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर जिंक सल्फेट बनने लगता है। तो चूंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जिंक से निकल रहा है, ऑक्सीकरण की क्रिया हुई, कॉपर इन इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करता है, कॉपर आयन, तो यहाँ पर अपचयन की क्रिया हुई। लेकिन यहाँ इलेक्ट्रॉन तो है लेकिन किसी भी प्रकार की इलेक्ट्रिसिटी या किसी प्रकार का करंट फ्लो नहीं हो रहा है। इस प्रयोग में केवल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रहा है, किसी भी प्रकार का विद्युत उत्पन्न नहीं हो रहा है। दूसरे प्रयोग को हम देख लेते हैं। दूसरे प्रयोग में हमने दो अलग-अलग बीकर लिया। पहले बीकर में हमने लिया जिंक सल्फेट और उसमें जिंक रॉड डाले। दूसरे बीकर में हमने लिया कॉपर सल्फेट और उसमें कॉपर रॉड डाले और दोनों इलेक्ट्रोडों को वोल्ट मीटर की सहायता से जोड़ दिया गया।
जब दोनों इलेक्ट्रोडों को वोल्ट मीटर के साथ जोड़ा गया तो ये पाया गया कि वोल्ट मीटर में थोड़ा डिफ्लेक्शन है। तो ये क्यों है? क्योंकि यहाँ इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है। इलेक्ट्रॉन फ्लो यहाँ किस प्रकार से हो रहा है वो हम देख लेते हैं। जिंक रॉड्स यहाँ पर एनोड की तरह कार्य कर रहा है, तो जिंक से इलेक्ट्रॉन निकलता है, जिंक टू प्लस बना और दो इलेक्ट्रॉन निकला। ये इलेक्ट्रॉन जिंक रॉड पर है तो ये जिंक टू प्लस इस सॉल्यूशन में यहाँ पर आ जाता है। तो इस सॉल्यूशन में जिंक टू प्लस की मात्रा बढ़ती जा रही है और जो इलेक्ट्रॉन है वो रॉड पर है, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण होने लगता है और यह इलेक्ट्रॉन जिंक से कॉपर की तरफ जाने लगता है। इसी दौरान यहाँ डिफ्लेक्शन उत्पन्न होता है जो हमें वोल्ट मीटर में दिखाई देता है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो कॉपर सल्फेट है वहाँ पर कॉपर टू प्लस है और सल्फेट टू माइनस है, तो जिंक की तरफ से जो इलेक्ट्रॉन कॉपर की तरफ जा रहा है वहाँ कॉपर आयन जिंक द्वारा दिए गए इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करता है और कॉपर में परिवर्तित हो रहा है। तो यहाँ धीरे-धीरे जो जिंक रॉड है वो पतली होती जाती है और जो कॉपर की रॉड है वो मोटी होती जाती है, क्योंकि कॉपर टू प्लस इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके कॉपर परमाणु में परिवर्तित हो गया और वो कॉपर की रॉड पर जमा होने लगता है, जबकि जिंक रॉड जो है वो धीरे-धीरे इलेक्ट्रॉन निकालता जाता है और उसमें क्षय होने लगता है और जिंक की रॉड जो है वो पतली होने लगती है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि डिफ्लेक्शन हुआ लेकिन वो कंटिन्यूअस नहीं है, मतलब इलेक्ट्रॉन का फ्लो हुआ क्योंकि यहाँ पर दोनों इलेक्ट्रोडों को हमने वोल्ट मीटर से जोड़ा तो डिफ्लेक्शन हुआ, लेकिन ये डिफ्लेक्शन कंप्लीट नहीं है, कंटिन्यूअस नहीं है, क्योंकि ये सर्किट कंप्लीट नहीं है। इस कारण से यहाँ डिफ्लेक्शन जो है लगातार उत्पन्न नहीं हो रहा है, किसी प्रकार का करंट फ्लो जो है वो कंटिन्यूअस नहीं है। तो अब हम तीसरा प्रयोग फिर से देखते हैं। तीसरे प्रयोग में हमने किया है सॉल्ट ब्रिज को ऐड। ये सॉल्ट ब्रिज अब क्या है? सॉल्ट ब्रिज एक ऐसी युक्ति है जो कि दोनों अर्धसेलों के मध्य विद्युतीय संपर्क स्थापित करती है। और सॉल्ट ब्रिज में होता क्या है? सॉल्ट ब्रिज ऐसी उल्टी एक यू आकार की कांच की नली है जिसके अंदर अगर अगर का पेस्ट, साथ ही साथ उसमें विद्युत अपघट्य लेते हैं पोटेशियम नाइट्रेट या पोटेशियम क्लोराइड या सोडियम क्लोराइड, इस तरह से विद्युत अपघट्य को अगर अगर पेस्ट के साथ मिलाकर उस यू ट्यूब में भरा जाता है और दोनों तरफ उसमें कॉटन वूल लगा देते हैं सॉल्ट ब्रिज की सहायता से दोनों अर्ध सेलों के मध्य जो संबंध है वो स्थापित होता है और यही जो सॉल्ट ब्रिज है वो कंटिन्यूअस जो करंट फ्लो है उसमें मदद करता है। अब हम इसके कार्य को देख लेते हैं कि जब इस तरह के विद्युत रासायनिक सेल में हमने सॉल्ट ब्रिज को ऐड किया तो वो कैसे कार्य करता है। तो जो हमने पहले देखा था सेकंड प्रयोग में कि फर्स्ट जो अर्ध सेल है उसमें हमने लिया जिंक सल्फेट और उसमें जिंक रॉड डाले। दूसरा जो अर्ध सेल है उसमें हमने लिया कॉपर सल्फेट और उसमें हमने डाला कॉपर का रॉड। तो दोनों को यहाँ पर वोल्ट मीटर की सहायता से ऐड कर दिए, जोड़ दिए और इसमें सॉल्ट ब्रिज की सहायता से दोनों अर्ध सेलों को जोड़ दिया गया। यहाँ जो सॉल्ट ब्रिज है, सॉल्ट ब्रिज यहाँ पर दोनों अर्ध सेलों के मध्य विद्युतीय जो संपर्क है उसको बनाकर रखता है, साथ ही साथ विद्युत उदासीनता को बनाकर रखता है और दोनों विलयनों को मिलने से रोकता है। तो ये सॉल्ट ब्रिज कैसे कार्य करेगा ये हम जान लेते हैं। जो जिंक है वहाँ पर एनोड की तरह कार्य कर रहा है, तो जिंक से इलेक्ट्रॉन निकलता है, zinc two plus plus two electron. तो जो जिंक टू प्लस है वह जिंक सल्फेट में आ जाता है। जिंक सल्फेट विलयन में हमने देखा कि जिंक टू प्लस की मात्रा बढ़ती जा रही है, इलेक्ट्रॉन तो आगे की तरफ चला जा रहा है, इलेक्ट्रॉन जिंक से कॉपर की तरफ जा रहा है। यहाँ पर जिंक टू प्लस की मात्रा पहले वाले कंपार्टमेंट में बढ़ गई, यानी धनावेश जो है वो पहले वाले कंपार्टमेंट में अधिक हो गया। तो सॉल्ट ब्रिज में जो इलेक्ट्रोलाइट लिया गया है वो है पोटेशियम क्लोराइड। तो इस धनावेश को न्यूट्रल करने के लिए, उदासीन करने के लिए सॉल्ट ब्रिज में से जो क्लोराइड आयन है वो इस सॉल्यूशन के अंदर आता है। तो जिंक टू प्लस है और क्लोराइड में एक माइनस चार्ज है, तो यहाँ दो क्लोराइड आयन जिंक टू प्लस को उदासीन करेगा। इसी तरह से जब यहाँ से जिंक से दो इलेक्ट्रॉन आगे की तरफ जाता है, दूसरे कंपार्टमेंट में हमने देखा कि कॉपर सल्फेट में कॉपर लिया हुआ है, वहाँ कॉपर सल्फेट में कॉपर टू प्लस है एवं सल्फेट आयन है, सल्फेट टू माइनस है। जब यहाँ से इलेक्ट्रॉन जाता है तो कॉपर टू प्लस दो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करता है एवं कॉपर में परिवर्तित होता है। तो धीरे-धीरे हम देखते हैं कि दूसरे कंपार्टमेंट में सल्फेट आयन की जो मात्रा है वह बढ़ती जा रही है, अर्थात वहाँ पर ऋणावेश में वृद्धि हो रही है। तो अब इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी बना के रखने के लिए सॉल्ट ब्रिज में से जो पोटेशियम है वह उस सॉल्यूशन में जाता है।
अब सल्फेट के ऊपर दो माइनस चार्ज है तो पोटेशियम कितने आएंगे यहाँ पर? दो पोटेशियम। दो पोटेशियम सल्फेट के एक आयन को न्यूट्रल करता है, तो यहाँ पर दो के प्लस सल्फेट टू माइनस, तो इस तरह से वह न्यूट्रल होगा। तो यहाँ यह जो सॉल्ट ब्रिज जोड़ा गया है यह विद्युत उदासीनता के सिद्धांत पर कार्य करता है, जिससे दोनों सेलों के मध्य विद्युतीय संपर्क तो बना है लेकिन साथ ही साथ उदासीनता भी बनी होती है। तो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को बनाए रखने के लिए सॉल्ट ब्रिज की बहुत आवश्यकता होती है। यहाँ पर जो जिंक है वह निगेटिव इलेक्ट्रोड है, यह एनोड की तरह कार्य कर रहा है। कॉपर यहाँ पर कैथोड की तरह कार्य कर रहा है और उस पर धनावेश रहता है। कॉपर जो है वो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरह कार्य करेगा। जिंक से इलेक्ट्रॉन लगातार कॉपर की तरफ जाता है और जो विद्युत धारा का प्रवाह है वह उल्टी दिशा में होगा। करंट जो है वो कॉपर से जिंक की तरफ आएगा और इलेक्ट्रॉन का फ्लो जिंक से कॉपर की तरफ होता है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि किस प्रकार सॉल्ट ब्रिज कार्य कर रहा है। सॉल्ट ब्रिज के कार्य करने से यहाँ लगातार जो इलेक्ट्रिक करंट है वो फ्लो होता है। तो इलेक्ट्रिक करंट के लगातार फ्लो होने का क्या कारण है? इलेक्ट्रॉन जिंक से कॉपर की तरफ जा रहा है, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो इलेक्ट्रोड पर ही है, धात्विक चालक पर ही है, लेकिन जो आयन है वह सॉल्यूशन पर है और से दोनों के द्वारा ही इलेक्ट्रिकल जो फ्लो है वो बना रहता है। इलेक्ट्रिक करंट का जो लगातार फ्लो है वह बना रहता है। इलेक्ट्रॉन जो धात्विक चालक पर हैं लगातार कंटिन्यूअस फ्लो कर रहे हैं जिंक से कॉपर की तरफ, और जो आयन्स हैं वह सॉल्यूशन में है। तो इस प्रकार एक कंटिन्यूटी जो है वो बनी रहती है। सबसे पहले जो गैल्वेनिक सेल है उसकी खोज लुइजी गैल्वेनी ने एवं एलेसेंड्रो वोल्टा ने किया था, इसलिए इस प्रकार के विद्युत रासायनिक सेलों को या तो गैल्वेनी सेल या फिर वोल्टी सेल के नाम से जाना जाता है। तो अब हम यहाँ पर एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। गैल्वेनी सेल या वोल्टी सेल के लिए शर्त इतनी ही रहती है कि जैसे ही दोनों अर्ध सेलों को जोड़ते ही अपने आप करंट फ्लो होने लगे तो यह जो है वो वोल्टी सेल या गैल्वेनी सेल के अंतर्गत आता है। इसका हम एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे यदि जिंक को जिंक नाइट्रेट में डुबाया गया है और कॉपर को कॉपर नाइट्रेट के सॉल्यूशन में डुबाया गया है, तो जिंक यहाँ एनोड की तरह कार्य करता है और कॉपर जो है वो कैथोड की तरह कार्य कर रहा है। सेम उसी तरह से जिंक से इलेक्ट्रॉन निकलता है, यानी ऑक्सीकरण की क्रिया हो रही है, जिंक टू प्लस बना। और दूसरे में देख रहे हैं कि जो कॉपर नाइट्रेट है वहाँ कॉपर टू प्लस विलयन में है जो जिंक द्वारा दिए गए इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर रहा है, यानी copper two plus plus two electron is equal to copper. तो कॉपर यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, तो दूसरे इलेक्ट्रोड में हम देख रहे हैं अपचयन की क्रिया हो रही है।
इसमें भी हम देखते हैं कि एक सॉल्ट ब्रिज लगा हुआ है जो दोनों तरफ के धनावेशित पार्ट को भी न्यूट्रल कर रहा है फर्स्ट कंपार्टमेंट के, और दूसरे कंपार्टमेंट में हम देख रहे हैं ऋणावेशित जो आयन है उसमें वृद्धि हो रही है, तो उसको न्यूट्रल करने के लिए सॉल्ट ब्रिज से कोई पॉजिटिव आयन आता है। यहाँ लगातार जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो है वो जिंक से कॉपर की तरफ बना हुआ है, जो करंट है वो कॉपर से जिंक की तरफ प्रवाहित होती है। गैल्वेनिक सेल में जैसे हमने देखा कि जो सॉल्ट ब्रिज है इसका कार्य है इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को बनाकर रखना। यहाँ जो सॉल्ट ब्रिज है वो दोनों द्रवों की संधि पर उत्पन्न होने वाले द्रव संधि विभव को भी होने से रोकता है, यानी लिक्विड जंक्शन पोटेंशियल को उत्पन्न होने से रोकता है। गैल्वेनिक सेल में हमने देखा कि जो केमिकल रिएक्शन होता है, केमिकल एनर्जी यहाँ कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। जिंक यहाँ पर एनोड की तरह कार्य करता है, जिंक में ऑक्सीडेशन हो रहा है और कॉपर जो है वो कैथोड की तरह कार्य करता है, कॉपर में रिडक्शन हो रहा है। अब हम सेल रिप्रेजेंटेशन को देख लेते हैं कि किसी भी सेल अभिक्रिया को रिप्रेजेंट करते हैं तो हमें कौन-कौन सी जानकारी उससे प्राप्त हो सकती है। तो सबसे पहले हम इसी गैल्वेनिक सेल का ही एग्जाम्पल लेके, अ, करते हैं कि जैसे जिंक, जिंक सॉलिड, फिर एक छोटी लाइन है, फिर जिंक सल्फेट का एक्वस सॉल्यूशन, फिर डबल लाइन है कॉपर सल्फेट एक्वस और सिंगल लाइन कॉपर सॉलिड। तो ये जो जिंक सॉलिड है, जिंक रॉड जो कि जिंक सल्फेट में डूबा हुआ है, फिर जो डबल लाइन है वो यहाँ पर लवण सेतु को बताता है। कॉपर सल्फेट के विलयन में कॉपर का जो इलेक्ट्रोड है वह डूबा हुआ है। तो जिंक और कॉपर यहाँ सॉलिड स्टेट में है क्योंकि वो धातु की छड़ें हैं, तो जो इलेक्ट्रोड का कार्य कर रही हैं। सेल रिप्रेजेंटेशन को देखकर हम बहुत सारी जानकारी पता कर सकते हैं। यहाँ पर जो लेफ्ट साइड में है वो जिंक है और राइट साइड में हमने लिया कॉपर। तो हाफ सेल यानी एक तरफ लेफ्ट हैंड साइड में हाफ सेल है और राइट हैंड साइड में हाफ सेल है। तो लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है और राइट हैंड साइड में रिडक्शन हो रहा है। तो यहाँ रिप्रेजेंट करने के लिए एक शॉर्टकट हम देख लेते हैं, लोन, एल ओ ए एन। जो ये लोन है, इस शब्द से आप भलीभांति परिचित हैं, तो इस वर्ड को याद रखना आसान होगा आपके लिए। तो लोन यानी यहाँ एल से लेफ्ट, ओ से है ऑक्सीडेशन, ए से एनोड और एन से निगेटिवली चार्ज्ड। तो इससे बहुत सारी चीज़ें हमें क्लियर होती हैं कि लेफ्ट हैंड साइड में एनोड है, एनोड पर ऑक्सीडेशन हो रहा है ऑक्सीडेशन जिस इलेक्ट्रोड पर हो रहा है वो नेगेटिवली चार्ज्ड है। तो इस तरफ के याद कर लेंगे तो नेक्स्ट जो दूसरी साइड है यानी कॉपर का जो कंपार्टमेंट है वो भी हमें अपने आप याद हो जाएगा। यदि एक पार्ट याद है तो दूसरा पार्ट हम आसानी से याद रख सकते हैं। तो किसी भी सेल को रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ जो ये सॉलिड है यानी जो किसी भी इलेक्ट्रोड को व्यक्त कर रहा है, सॉलिड जो पार्ट है वो इलेक्ट्रोड यानी धातु की छड़ है और वो डूबी हुई है उसके सॉल्यूशन में, अपने लवण के विलयन में। तो इन दोनों के बीच जो ये बैरियर है, बीच में एक जो, अ, बाउंड्री है वो शो करता है ये सिंगल लाइन। तो यह सॉलिड और लिक्विड के बीच का जो एक लाइन है वो एक बाउंड्री की तरह कार्य करता है जो दोनों के, दोनों के बीच में जुड़ा हुआ है, दोनों को अलग कर रहा है। और जो डबल लाइन है वो लवण सेतु या सॉल्ट ब्रिज को शो कर सकता है। इसे हम ए बी सी ऐसे भी याद रख सकते हैं। ए एनोड, बी यहाँ पर ब्रिज हो गया और सी कैथोड। तो ऐसे भी हम याद रख सकते हैं A B C. Half cell यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में ये एनोड है जो कि अपने लवण के विलयन में डूबा है, राइट हैंड साइड में कैथोड है जो अपने लवण के विलयन में डूबा हुआ है, और इन दोनों को कनेक्ट करने के लिए सॉल्ट ब्रिज है जिसको हम बी से शो कर रहे हैं जो ब्रिज को डिनोट करता है। तो ये भी सब याद करने का एक तरीका हो गया। अब हम इलेक्ट्रोड विभव के बारे में जानेंगे कि इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है। जब भी किसी धातु की इलेक्ट्रोड को उसके लवण के विलयन में डुबाया जाता है, तो जैसे जिंक का एग्जाम्पल ले लेते हैं कि जैसे जिंक को यदि जिंक सल्फेट में डुबाया गया तो जिंक में से जिंक टू प्लस बनता गया और वो सॉल्यूशन में आता गया, और जो इलेक्ट्रोड है उस पर निगेटिव चार्ज है, इलेक्ट्रोड पर निगेटिव चार्ज है और जो सॉल्यूशन है उसमें पॉजिटिव चार्ज है। तो विपरीत यहाँ पर दो अपोजिट चार्ज डेवलप हो गया, रॉड पे निगेटिव चार्ज है और जो सॉल्यूशन है वहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है। तो यहाँ पर एक विभवांतर उत्पन्न होता है। तो जब धातु को उसके लवण के विलयन में डालते हैं तो धातु और जो विद्युत अपघट्य है यानी जिसमें वो है, विद्युत अपघट्य के मध्य एक विभवांतर उत्पन्न होता है। उसका कारण भी देखिए कि जिंक इलेक्ट्रॉन त्याग देता है तो जिंक रॉड पर निगेटिव चार्ज और जो पॉजिटिवली, आ, चार्ज्ड आयंस है जिंक टू प्लस वो सॉल्यूशन में आ गया। तो ये दो विपरीत आवेश हो गए, तो इनके मध्य एक विभवांतर उत्पन्न हुआ, इसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोड विभव। इलेक्ट्रोड विभव को हम दो भाग में बांट सकते हैं, एक होता है ऑक्सीकरण विभव और एक है अपचयन विभव। ऑक्सीकरण की परिभाषा वही है, इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्रिया और अपचयन यानी इलेक्ट्रॉन लेने की क्रिया। तो किसी भी इलेक्ट्रोड द्वारा यदि इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति या ऑक्सीकृत होने की जो प्रवृत्ति है वो होगी ऑक्सीकरण विभव।
दूसरा हम देखते हैं अपचयन विभव। तो किसी भी इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की या फिर अपचयित होने की प्रवृत्ति होगी अपचयन विभव। आईयूपीएसी कन्वेंशन के आधार पर जो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, वह इलेक्ट्रोड का जो रिडक्शन पोटेंशियल के रूप में ही माना जा रहा है। यानी जो इलेक्ट्रोड रिडक्शन पोटेंशियल हम कहते हैं, अपचयन विभव के रूप में ही इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को काउंट किया जा रहा है। तो जैसे एस ई पी है स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और एस आर पी है स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल। तो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल को ही स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के रूप में आईयूपीएसी कन्वेंशन द्वारा मान्यता प्राप्त हुई। तो इस आधार पर हम किसी भी इलेक्ट्रोड विभव के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे यदि अगर ऑक्सीकरण विभव हमें शो करना है तो ऑक्सीकरण विभव में हम देखिए कैसे लिख सकते हैं। ई है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, ई जिंक छोटा एक लाइन है, फिर जिंक टू प्लस। ये जो लाइन है ये क्या शो करता है? बाउंड्री को शो करता है, यानी इलेक्ट्रोड जो है वो सॉल्यूशन में डूबा हुआ है, इस चीज़ को शो कर रहा है। हमने पहले जिंक लिखा, फिर लाइन, फिर जिंक टू प्लस। इसका अर्थ है कि जिंक से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है। तो यहाँ ऑक्सीकरण विभव के रूप में जब हमें इसे शो करेंगे इलेक्ट्रोड विभव को, तो हम लिखेंगे E Z N line Z N two plus. इसी हाफ सेल को यदि हम अपचयन विभव के रूप में दर्शाएंगे तो अपचयन विभव के रूप में जिंक टू प्लस, फिर लाइन, फिर जिंक। तो जिंक टू प्लस में यहाँ पे शो हो रहा है कि अपचयन विभव, इलेक्ट्रोड द्वारा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की या अपचयित होने की जो प्रवृत्ति है, तो जिंक टू प्लस लाइन फिर जिंक। तो इस तरह से अपचयन विभव को प्रदर्शित किया जा रहा है।